Hello guys, welcome back, this is Sakshi. तो आज मैं 2020 में आई एक korean सीरीज गोइदम को एक्सप्लेन करने वाली हूँ। इस सीरीज में आठ छोटे छोटे एपिसोड हैं जो कि आठ से पंद्रह मिनट के बीच में हैं। बेसिकली गोइदम का मतलब korean अर्बन घोस्ट स्टोरीज होता है। पहले एपिसोड से लेकर लास्ट तक ऐसा लगता है कि जैसे ये एपिसोड एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है, लेकिन आप ध्यान से देखेंगे तो देख पाएंगे कि ये सारे एपिसोड आपस में जुड़े हुए हैं। एक्चुअली ये एपिसोड रिवर्स ऑर्डर्स में है और अगर हम एपिसोड फर्स्ट से एट की बजाय एट से फर्स्ट की ओर देखेंगे तो हमें सारे कनेक्शन पता चलेंगे, तो जिससे ये सीरीज हमें ज्यादा अच्छे से समझ आएगी। इसका जो आठवां एपिसोड है वो थोड़ा सा बड़ा है, जिससे हम सारी स्टोरीज को कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी सारी स्टोरीज छोटी हैं जो कि ज्यादा अच्छे से नहीं बताई गई हैं। तो बिना किसी देरी के चलते हैं वीडियो की तरफ। एपिसोड एट्थ बर्थ। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि एक शामन बच्चों को किडनैप करके उन्हें भूखा रखते हैं ताकि वो उन्हें मार के उनकी आत्माओं को अपने मतलब के लिए यूज कर सके। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि एक लेडी शामन एक छोटे से बच्चे को किडनैप करके अपने घर लाती है, उसे अपने घर के तहखाने में रखती है और वो उस बच्चे को सिर्फ इतना ही खाना देती थी कि वो जिंदा रह सके। एक दिन वो शामन कुछ रिचुअल्स करके उस बच्चे को जान से मार देती है। उसके बाद वो बच्चे की आत्मा उसके अंदर आ जाती है और हम देखते हैं कि उस आत्मा से उसे बहुत सारी पावर्स मिलती हैं। और उसके बाद वो शामन उस बच्चे के पैरों को काट कर एक बॉक्स में रखकर एक पेड़ के नीचे मिट्टी में दबा देती है। उसके बाद हम देखते हैं कि उस शामन के पास एक वेल्दी कस्टमर उससे मिलने आती है जिसका हस्बैंड का किसी और के साथ अफेयर चल रहा था। वो अपने हस्बैंड को मरवाना चाहती थी इससे पहले कि उसका हस्बैंड उसे तलाक दे। यहाँ पे इस औरत को काफी अमीर दिखाया गया है। इसका सीधा कनेक्शन एपिसोड सेवन से है जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। खैर इसके बाद वो शामन उस औरत को एक पेपर का बना हुआ ताबीज देती है जिससे उसका पति जल्दी मर जाए। इसके बाद हम देखते हैं कि एक लड़की वहाँ पर आती है जो कि उस शामन से अपने बच्चे को खोजने के लिए कहती है। फिर हम जान पाते हैं कि उस औरत का बच्चा कोई और नहीं बल्कि वही छोटा बच्चा था जिसे उस शामन ने एपिसोड की स्टार्टिंग में मारा था और जिसकी आत्मा उसी के अंदर है। और तभी अचानक से अपनी माँ को वहाँ पर देखकर उस बच्चे की आत्मा तड़पने लगती है और उस शामन के चंगुल से बाहर निकलना चाहती है, लेकिन शामन उस औरत को वहाँ से भगा देती है। वो औरत उसके सामने बहुत गिड़गिड़ाती है कि वो उसे उसके बच्चे से मिलवा दे, लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनती और उसे बाहर निकाल देती है। उसके बाद हम उस बच्चे को और बहुत ही ज्यादा इविल और पावरफुल होते हुए देखते हैं जो कि अब उस शामन से भी नहीं संभाला जाता। वो अपनी माँ से मिलना चाहता था जिसके लिए वो बच्चा और शामन के पेट को चीर कर एक मॉन्स्टर के रूप में बाहर निकल आता है और वो ढूंढते हुए अपनी माँ के पास जाना चाहता था, लेकिन उसकी माँ उसी पेड़ पे लटक कर फांसी लगा लेती है जिसके नीचे उस बच्चे के पैर दबे हुए थे। और यहीं पर यह एपिसोड खत्म हो जाता है। इस एपिसोड में दिखाया गया तावीज अब एपिसोड सेवन्थ को जोड़ता है। एपिसोड सेवन्थ थ्रेशोल्ड।
इस एपिसोड की शुरुआत एक छोटे बच्चे को अपने घर की दहलीज पर लांघते वक्त गिरने से होती है। उसके गिरते ही उसके मॉम डैड आकर उसे संभालते हैं। वो बच्चा अपनी ग्रैंड माँ से मिलने के लिए अपनी मॉम के साथ जा रहा था और उस बच्चे की माँ अपने हस्बैंड को दरवाजे पे लगे तावीज को ना उतारने के लिए कहती है, क्योंकि उससे बैड लक आता है। साथ ही साथ में वो उसे अपने पड़ोस के एक लड़के और पुलिस वाले की लापता होने की सूचना भी देती है। और अब घर पे अकेले रहते हुए उस आदमी का पैर घर की दहलीज पर लगे बालों पर पड़ता है और वो कोशिश करके उन बालों को बाहर निकालता है और बालों को बाहर निकालते ही उसे एक जोर की चीख सुनाई देती है, जैसे किसी के बाल नोच के उखाड़ दिए गए हों। फिर बाहर से आने के बाद वो आदमी नशे में होता है और उस ताबीज को निकाल कर फेंक देता है और उसके बाद वो सोने चला जाता है। उसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पर घर के चारों ओर से कुछ टुकड़े निकल के आते हैं और वो एक बहुत बड़ा सा मॉन्स्टर बनाते हैं, जो कि एपिसोड एट के कटे हुए पैरों की तरह था और बिल्कुल उसी एपिसोड के उस बच्चे की तरह था जो हमें दिखाया गया था। वो बिल्कुल उस मॉन्स्टर बच्चे का ग्रोन अप वर्जन था और वो उस आदमी को मार डालता है और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। यहाँ नोट करने वाली बात यह है कि हमें उस घर में दो तावीज दिखाए गए थे, जिसमें से उस आदमी ने सिर्फ एक ही तावीज को निकाला था। मीन्स घर तो अभी भी प्रोटेक्टेड था, लेकिन मॉन्स्टर तब भी वहाँ पर पहुँच गया। दूसरी बात, उस घर में हमें सिर्फ उस बच्चे और औरत की चीजें ही दिखाई जाती हैं, बट उस आदमी की कोई भी बिलोंगिंग्स वहाँ दिखाई नहीं गए, ना ही वहाँ पे कोई वेडिंग फोटो था। और उस औरत के गले में भी एक क्रॉस पेंडेंट नोटिस करने को मिलता है, लेकिन उसके पास कोई और ज्वेलरी नहीं दिखती लाइक वेडिंग रिंग। और हम ये भी सोच सकते हैं कि अगर वो औरत ईसाई धर्म को मानती थी तो उसने घर में तावीज क्यों लगाया। तो हो सकता है कि ये वही औरत हो जो एपिसोड एट में अपने पति को मरवाने के लिए शामन से तावीज लेकर गई थी, या फिर ये भी हो सकता है कि ये वो औरत हो जिसके साथ उस आदमी का अफेयर चल रहा था। और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। अब एपिसोड सिक्स डायमेंशन। इस एपिसोड की शुरुआत में हमें एक वीडियो के अंदर एलिवेटर पे एक लड़का दिखाया जाता है जो किसी से डर के नीचे बैठ जाता है। दूसरे दिन पुलिस को उसकी डेड बॉडी मिलती है जिसे पहचान पाना बहुत ही मुश्किल था और उसके कपड़े भी वीडियो वाले लड़के से अलग थे। उसके बाद हमें एक डिटेक्टिव को दिखाया जाता है जहां उसे पता चलता है कि एक लड़के ने इंटरनेट पर डायमेंशन ट्रेवल के बारे में पोस्ट किया था, जिसके बाद वो डिटेक्टिव उस पोस्ट को फॉलो करता है और वो उस लिफ्ट के अंदर जाता है जहां पर वो उसमें बताए गए सारे रूल्स को फॉलो करता है और एक फ्लोर में लिफ्ट को रुकते ही वो खुद को देख पाता है, जहां पे वो बहुत ही ज्यादा घबरा जाता है। अब इसके बाद एक औरत अचानक से उस लिफ्ट में आ जाती है, बट यहाँ पर उस डिटेक्टिव को इस गेम से निकलने के लिए नंबर दो दबाना था, लेकिन वो औरत अचानक से आकर के नंबर दस दबा देती है। यानी कि अब ये गेम यहाँ पे खत्म नहीं होने वाला था, अब ये आत्माओं के कब्जे में आ चुका था। यहाँ पे ये आत्मा उससे बात करने की कोशिश करती है, लेकिन पहले तो वो उसे नोटिस नहीं करता। वो औरत आवाजें लगा रही होती है जिसे देखकर वो काफी डर जाता है।
और वो उसको रिस्पॉन्स करता है। तो उस औरत को ऐसा लगता है कि वो उसे सुन पा रहा है और वो औरत रुक जाती है और उसे अपना क्रिपी फेस दिखाती है और उसका सर पटक पटक कर उसे बहुत ही बेरहमी से मार देती है। यहाँ उस औरत को वो कैमरा भी कैप्चर नहीं कर पा रहा था। उसके बाद पुलिस को ये बॉडी बहुत ही खराब हालत में मिलती है। फिर हम देख पाते हैं कि इस केस को वही डिटेक्टिव सॉल्व कर रहा था जिसकी वो बॉडी थी, यानी वो एक दिन पहले ही मर चुका है और वो अपने ही केस को सुलझाने के लिए यहाँ पर आया है। और यहाँ पर ये भी कहा जा सकता है कि इस डिटेक्टिव की मौत दूसरे डायमेंशन में हुई हो और यहाँ पे केस सॉल्व करने वाला जो डिटेक्टिव है वो दूसरे डायमेंशन का हो। इसके बाद इस एपिसोड के लास्ट में हमें दो लड़कियाँ उसी लिफ्ट में जाती हुई दिखाई देती हैं, मी व्योंग और सीयू। और ये वही लड़कियाँ हैं जिन्हें एपिसोड फोर्थ में दिखाया गया है, जिन्हें हम आगे डिस्कस करेंगे। इन दोनों लड़कियों में से मिन योंग हमेशा डरी हुई होती है और सीयू हमेशा उसे डराया करती है। अब फिफ्थ एपिसोड की शुरुआत होती है जिसका नाम है रेड शूज। इस एपिसोड की शुरुआत में हम एक क्लासरूम में कुछ बच्चों को चिनियों के बारे में बात करते हुए सुनते हैं, जिसने एक ट्रक के सामने आकर अपनी जान दे दी और उसका लोअर बॉडी पूरी तरह से कुचल गया। तभी एक टीचर क्लासरूम में आती है और उस हादसे के बारे में पुलिस को उन लोगों को कुछ भी बताने से मना करती है और खुद को गिल्टी फील करने के लिए भी मना करती है। जबकि जिनयोंग को बुली किया गया था क्लास में और इसी वजह से उसने सुसाइड कर ली थी। वो उन स्टूडेंट्स को वो एविडेंस भी डिलीट करने के लिए कहती है जो उन्होंने जियोंग को बुली करते हुए बनाई थी। इसके बाद वो क्लास रिप्रेजेंटेटिव को उन्हें गाइड करने के लिए कहती है और ये रिप्रेजेंटेटिव किम थी जो कि क्लास टॉपर भी थी। और सेकंड टॉपर सीईओ को भी हम इस एपिसोड में देखते हैं जो हमें एपिसोड फर्स्ट में दिखेंगे। खैर अब पूरी क्लास खाली हो चुकी थी, लेकिन हाई सो शिंग जिसने जिंग योन को बुली किया था वो वहीं पर रुकी हुई थी और ठीक नौ बजे अपनी टीचर को मैसेज करके उसे क्लासरूम में बुलाती है ताकि वो जिंग के बारे में उसे कुछ बता सके। उसके बाद टीचर क्लासरूम में पहुंचती है और वो रेड शूज पहन के आती है, तभी इस एपिसोड का नाम रेड शूज है। और जब वो उस क्लास में पहुंचती है तो वो हाई शोशिन की लोअर बॉडी के साथ उस आत्मा को पाती है, यानी कि उसने अपना बदला उससे ले लिया, लेकिन उसकी बॉडी हाई शोशिन के लोअर पार्ट के साथ फिट नहीं होती। तो अब वो टीचर से उनका लोअर बॉडी मांगती है और उस टीचर को मार के उसकी बॉडी में फिट होने की कोशिश करती है और क्लास से चली जाती है। एंड ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। अब एपिसोड फोर्थ आता है क्यूरियोसिटी। अब हमें एपिसोड के स्टार्टिंग में दो फ्रेंड मिंग योंग और सीयूई को दिखाया जाता है, जहां पर वो एपिसोड फिफ्थ में हुए उस हादसे की एलिवेटर वाली वीडियो देख रहे होते हैं जिसमें वो एक मॉन्स्टर को भी देख पाते हैं। सीयूई को यकीन था कि ये वीडियो एक धोखा है, लेकिन जबकि मिंगयांग काफी डर जाती है। उसके बाद वो दोनों बुक्स लेने स्कूल के अंदर जाती हैं, जबकि स्कूल ओवर हो चुका था। ये जानते हुए भी कि मिंगयांग आसानी से डर जाती है तो भी सुयू उसे डराने का एक प्लान बनाती है। वो फ्लोर सेकंड एंड थर्ड के बीच अपने पैर में चोट लगने के बहाने से रुक जाती है, जबकि मिंगयोंग बुक लेने ऊपर जाती है और उसे वहाँ पे सीयू के कैबिनेट से एक क्रीपी डॉल मिलती है, जो कि सीयू ने उसे डराने के लिए रखी हुई थी। तभी मिनयांग उसके प्लान को समझ जाती है और वो बिना डरे क्लास से बाहर निकलती है। क्लास के बाहर उसे क्रिपी और फ्लेक्सिबल लेडी की एक स्पिरिट मिलती है, जो कि ऑब्वियसली उस डॉल में थी जिसे सीयू ने उसे वहाँ डराने के लिए रखा था, बट सीयू ने उसे अनजाने में ही अपने साथ रख लिया था। खैर अब मिनयोंग उसे देख कर काफी डर जाती है और सीढ़ियों से भागती है, लेकिन वो उस फ्लोर पर एक टाइम लूप में फंस जाती है और सी हुई को हम उसका वेट करते हुए देखते हैं। मिनयोंग वहाँ पर थक कर रुक जाती है, वो भाग ही नहीं पाती और वो क्रीपी औरत उसके पीछे ही थी। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है सीयू पर, जो कि मिनयोंग को ना आता देख उसको देखने के लिए ऊपर जाती है, जहाँ पर वो औरत हमें उसकी तरफ बढ़ती हुई दिखाई देती है और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। यहाँ पर इस एपिसोड को हम एपिसोड सिक्स से रिलेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये डायमेंशन चेंज हो चुका है, जस्ट लाइक एपिसोड सिक्स। इसके बाद हम बात करते हैं एपिसोड थर्ड की, स्पेशल गेस्ट। ये एपिसोड साइरोम के बारे में है, जहाँ पे वो एक होम स्ट्रीमिंग कर रही थी, जहाँ पे ऑडियंस को उसके पीछे एक टेडी बियर गिरते हुए दिखता है और थोड़ी देर बाद एक बुक गिरते हुए दिखती है, जिसके चलते कुछ व्यूअर्स उसके लिए चिंता करने लग जाते हैं। तो कई लोग सोचते हैं कि वो धोखा दे रही है, पर अचानक से सायरोम डर जाती है और ब्लॉग को वहीं पर एंड कर देती है। उसके बाद वो कॉल पर बात करती है और अपने फ्रेंड को बताती है कि उसे इस भूतिया प्रैंक की वजह से उसे काफी अच्छे व्यूज मिले, बट यहाँ उसे पता ही नहीं था कि लाइव स्ट्रीमिंग अभी भी चल रही थी और वो जो भी बातें कर रही थी उसकी ऑडियंस उसे देख रही थी और वो इस चीज से अनजान अपने झूठ को सबके सामने बता रही होती है। उसके बाद वो थंबनेल लेने जाती है तो उसे अपने फोन में कई सारे लोग दिखते हैं और तभी अचानक से उसी के जैसी एक दिखने वाली लड़की आकर उसका सर पटक पटक कर उसे बेरहमी से वहीं पे मार डालती है और उसकी जगह पर आके बैठ जाती है। लाइव स्ट्रीमिंग अभी भी चल रहा था, बट यहाँ पर व्यूअर्स को अभी भी ये सारी चीजें सिर्फ प्रैंक लग रहा था, लेकिन असल में तो यहाँ पर सायरोम मर चुकी थी। ये भी एपिसोड सिक्स डायमेंशन से रिलेट करता है, क्योंकि हम उसी की जैसी लड़की को उसकी जगह लेते देखते हैं और उसके मारने का पैटर्न भी सेम था एपिसोड सिक्स की तरह। अब आता है एपिसोड सेकेंड डेस्टिनेशन। इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम एक न्यूज सुनते हैं जो कि एक टैक्सी ड्राइवर अपनी टैक्सी में सुन रहा था, जो कि उस एपिसोड एट की शामन लेडी के रिगार्डिंग था। ये न्यूज दो बज के बीस मिनट पे सुनी जाती है और अगर हम अब एपिसोड एट पर जाकर दो बज के बीस सेकंड पर देखते हैं तो हम एक हुडू डॉल जैसा कुछ देख सकते हैं, जिसमें एक कील गड़ी हुई थी जिसका मीनिंग है डेथ। खैर अब टैक्सी ड्राइवर थक के कुछ देर के लिए टैक्सी साइड में लगाकर सो जाता है। इसके बाद हम घड़ी पे देखते हैं तीन बज के तीस मिनट का टाइम, और अगर हम यही टाइम एपिसोड एट में देखते हैं तो इस बीच हमें वो शामन बच्चे को मारती हुई दिखाई देती है। और अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि इस टैक्सी ड्राइवर के साथ क्या होने वाला है। तभी एक सफेद कपड़े पहने औरत उस टैक्सी में आकर बैठती है और वो नींद से जाग जाता है और उसे एक ऐसा मोटल एड्रेस बताती है जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करता और वो जीपीएस में अवेलेबल भी नहीं था, बट उस औरत को रास्ता पता था, इसलिए वो टैक्सी ड्राइवर चलने के लिए तैयार हो जाता है। बट वो उसे बार बार राइट मुड़ने के लिए कहती है जहाँ पर कोई रास्ता ही नहीं था और वो बहुत इरिटेट हो जाता है। अगले सीन में हमें पैसेंजर सीट में कोई भी नहीं दिखाई देता और अचानक से ड्राइवर को अपनी गर्दन पर हाथ महसूस होता है और पीछे देखने पर उसे कोई नहीं दिखाई देता। पर तभी वो अचानक से उस टैक्सी ड्राइवर के सामने आ जाती है। वो डर के टैक्सी रोकता है और वो फिर से लेडी टैक्सी के अंदर आ जाती है और इस बार वो औरत अपना फेस दिखाती है जिसकी आंखें ही नहीं थी और वो उस टैक्सी ड्राइवर की आंखें निकाल लेती है जैसे एपिसोड फिफ्थ में जिंगयोंग ने अपने लोअर बॉडी को बदला था। और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। अब एपिसोड फर्स्ट आता है क्रैक। इस एपिसोड की शुरुआत में हम सीओ हुई पार्क को देखते हैं जिसे हमने एपिसोड फिफ्थ में देखा था। वो बहुत ही ज्यादा परेशान थी और टेंशन में अपने नाखून चबा रही थी। उसके सामने वाली सीट पर व्हाइट फ्लावर्स रखे थे, मतलब जिस लड़की की वो सीट थी वो अब मर चुकी है। वो टीचर से वॉशरूम जाने की परमिशन लेके क्लास से चली जाती है, जहाँ पर हमें क्लास की वॉल पर दो तस्वीरें दिखती हैं। एक तस्वीर सियो हुई पार्क की थी जो स्कूल में सेकंड रैंक पर थी और एक तस्वीर जीवे की थी जो कि क्लास रिप्रेजेंटेटिव की पोस्ट पर थी और फर्स्ट रैंक पर थी। हम इस तस्वीर में जिये को अपनी आंखें घुमाते और मुस्कुराते हुए देखते हैं और यही सेम पिक्चर हमें एपिसोड सिक्स में भी दिखाई गई थी और तब वो पिक्चर बिल्कुल ठीक थी क्योंकि वो दोनों ही जिंदा थी। उसके बाद जब वो वॉशरूम जा रही होती है तो वो बीच में लाइट फ्लिकरिंग नोटिस करती है। उसके बाथरूम में जाने के बाद हम एक स्पिरिट को वहाँ पे मूव करते हुए देखते हैं। बाथरूम में उसे अजीब सी आवाजें सुनाई दे रही थी। उसके बाद वो नीचे झुककर वहाँ पे चेक करती है तो वो देखती है कि कोई वहाँ पे दरवाजे खोलकर उसे चेक कर रहा है और जब वो डर के नीचे देखती है तो वहाँ उसे सीट पर किसी के बाल दिखाई देते हैं। उसके बाद अचानक से उसके सामने जिए अपसाइड डाउन अपीयर होती है और वो उसे कहती है कि उसने उसे ढूंढ लिया और वो उसे वहीं टॉयलेट में मार डालती है। एक्चुअली यहाँ पर सीओ ही ने जियो उनको बिल्डिंग से धक्का देकर मार दिया था ताकि वो फर्स्ट प्लेस पर आ जाए और जिए ने उससे बदला लिया। उसके बाद हमें उसकी तस्वीरें दिखाई देती हैं जिसमें सीओ मुस्कुराते हुए नजर आती है और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर ये सारी स्टोरीज खत्म होती है और सारे एपिसोड भी खत्म हो जाते हैं। तो गाइस आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and tata bye bye.